अच्छा नमस्कार दोस्तों। आज फिर से पाँच मिनट संस्कृत के, इसमें हम सीधे संस्कृत अब सीखना चालू करते हैं। Hello everyone today in five minutes of Sanskrit we will start learning writing speaking listening to Sanskrit directly तो अभी तक हम संस्कृत के अक्षर, उसकी ध्वनियाँ, अक्षरों की ध्वनियाँ हम काफ़ी कुछ देख चुके हैं, समझ चुके हैं और यदि आप उसका अभ्यास कर रहे हैं या कर चुके हैं तो आपको संस्कृत और हिंदी के अक्षर और ध्वनियाँ अभी समझ में आने लगे होंगे। So till now we have seen the letters and the sounds of Sanskrit and Hindi as well. And if you have been practicing uh, it recently or looking at the videos, then you would know about the pronunciation and the writing of individual letters. We have also seen the accents. हमने मात्राएँ भी देखी हैं संस्कृत और हिंदी के शब्दों की। तो अभी चालू करते हैं आज सीधे संस्कृत के एक छोटे से वाक्य से। Today let us start with a small sentence of Sanskrit and directly learn from this. All right, and this is the best way to uh, learn a language. Directly jump into it instead of trying to find meanings of individual words. ये सबसे अच्छा तरीका है किसी भी भाषा को सीखने का कि सीधे उसकी बोलचाल को सुनना समझना सीख लिया जाए। तो शुरू करते हैं। रामः गच्छति। ठीक है, तो ये एक पूरा वाक्य है संस्कृत का। रामः मतलब राम, या इंग्लिश में लिखेंगे तो राम, और गच्छति, गच्छ एक क्रिया है संस्कृत में, गच्छ मतलब जाना, तो गच्छति मतलब जाता है।
Gachha is a verb in Sanskrit. So gachati means goes. So essentially this sentence means Ram goes. Ram जाता है। अब ये हम किसी और मनुष्य के लिए जब कह रहे हैं तब गच्छति लगेगा। ठीक है, अब यदि मैं बोलना चाहता हूँ कि तुम जाते हो, so when I am talking about a third person, then gachati stands correct. Now if I want to say तुम जाते हो, तो I'll say tvam, which is which stands for tum or you, और यही गच्छ जो है थोड़ा सा बदल जाएगा, त्वम गच्छसि। तो ये छोटी छोटी इस भाषा की बहुत बारीकियां हैं जो धीरे धीरे उपयोग करते हुए समझ में आने लगेंगी और आज से ही हम वही सीख रहे हैं, तो ये थोड़ा सा फ़र्क आ गया। तो अब त्वम मीन्स तुम, या थोड़ी आम भाषा में यदि आप कहेंगे तो तू, तो तुम या तू, उसी को अंग्रेजी में बोल दो तो यू, और गच्छसि मतलब जाते हो या तू जाता है, तुम जाते हो या तू जाता है, या इंग्लिश में लिखेंगे तो you go. और एक साथ जो जा रहे हैं उनको मैं अलग तरह से अंडरलाइन करता हूँ, तो तुम जाते हो, और तू is triple underline तो तू जाता है। ठीक है, तो अब ये दो बहुत सिंपल संस्कृत के आसान से वाक्य हो गए और हमारे आज पाँच मिनट भी पूरे हो गए। तो चलिए अगली बार मिलते हैं, तब तक इनको समझ के याद करके देखिए। धन्यवाद, नमस्कार। So 5 minutes are over. Let us meet again next time. Thank you everyone. Have a good day, good time. Bye bye.